नमस्कार इंडिन न्यूस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ संगिता। आए जानते आज का दिन आपके लिए कैसा होगा। मेश राशी कोद पर नियंत्रन रखे क्योंकि आज रहन सहन अविवस्थित रहेगा। किसे मित्र के सहयोग से कारोबार बढ़ सकते हैं। कि घर परिवार में धार में कारी हो सकते हैं। भाग दौर भी अधिक रहेगा। व्रिशम राशी आज ओफेस में व्यर्थ के विवादों से चिंतित हो सकते हैं। अज नौकरी में तरक्की के आउसर भी मिलेगे। आयमें व्रिध्थी होगी पर अदुकारे छेत्र में परिवर्दन हो सकता है। संतान की ओर से सुखत समाचार बल सकते हैं। वहाँ लेने की सूच रहे थे तो आज लेने का सही समय है। स्वास्त को लेकर चले ही आ रहे हैं परिशानियों से रहत मिलेगी। मिधुन राशे। आज आपके राशे के इस्तिती धन कमाने की और अधिक रूची बढ़ाएगी। खुद के लिए आज समय निकालेंगे। आज शासन सत्ता के लोगों का सहयोग मिलेगा। संतान की ओर से सुखत समाचार मिल सकते हैं। धर्म कर्मों में रूची बढ़ेगी। कुटुम्ब के किसे बुजर्गों को स्वास्त विकार हो सकता है। किसे भी परिशानी में आप बढ़ सकते हैं। सेहत का ध्यान रखे। साथी यात्रा के भी योग बन रहे हैं। कर्ग राशे कारोबार में परिश्ट्रम की अधिक्ता रहेगी। लाप की आउसर मिलेंगी। आत्म विश्वास भरपूर रहेगा। धैरेशेलता में भी व्रधी होगी। परिवार में शांती बनाई रखने का प्रयास करें। आज स्वास्त का विशेश्यान रखें। कोई तक्रीप हो सकती है। सुरासीश्वा में आज भाग्य अस्थान में होने से आज आपके भाग्य के अंग बढ़ेंगे। यानि भाग्य भरपूर साथ देगा। आपकी भावनाव कोवश में रखें। नौकरी में परिवर्तन के योग बन रहे हैं। किसी दूसरे इस्थान पर जाना पड़ सकता है। सिहराशीश्य। सरकारी कारें निप्चा लेना बहुत अच्छा रहेगा। आज कामकाज में परिश्रम अधिक होगा। लाप्राप्ती के योग बने हुए हैं। लेकिन कुटूंप परिवार में धार्मिक कारे होंगे। जिसकी बज़ह से खर्श अधिक होगा। मित्रों का सहयोग मिलेगा। कारुबार में कुछ कठिनायां आ सकती हैं। सेहत का ध्यान रखे। लंबे समय से रुके हुए काम बनेंगे। कन्या राशी काफी समय से गाड़ी खरीदने का सपना देख रहे थे। तो आज पूरा हो जाएगा। आज हर कार्य में परिवार का साथ मिलेगा। विशेश के मा के साथ अच्छी मिलेंगे आपको। आत्म विस्वास में बढ़ोतरी होगी। लेकिन फिर भी शाम के समय स्वभाओं में चिर्चड़ा पन हो सकता है। वाहन सुक में वृध्धी होगी। खुद के स्वास्त का तो ध्यान रखे। साथी पिता के विस्वास्त का फिशेश ध्यान रखे। अधिक घर्च होंगे। अनावश्यक विवात हो सकता है। ध्यान से रहे। दुला राश्य आज आपको मांच सम्मान की प्राप्ति होगी। लाप की आउसर मिलेंगे जसकी वजह से आत्म विश्वास भी भरबूर रहेगा माता से वैचारिक मत्भीद हो सकता है नौकरी में अतरिक्त कार्य मिल सकता है जिसको जिम्मेदारी से निभाना होगा संतान को कष्ट हो सकता है आपकी राशी में लंबे समय से केतू की अस्तित की जिद्धी बनाती है लेकिन महत्तपुर्ण नेड़ा जिद्धी होकर नहीं अपकी समझदारी से ले प्रश्रिक राशिक सरकारी नौकरी के योग बने हैं साथी नौकरी में तरक्की की आउसर भी मिल सकते हैं आज प्रशासन के कारे के जिम्मेदारी मिल सकती है आए में व्रिधी के योग बने हुए हैं सिहत का ध्यान रखे घर्मकान वाहन सुख में व्रिधी होगी बाचीत में संतुलन बना कर रखे कारेचीत में वैचारिक मत्भीत हो सकता है परिवार से दूर जाना पड़ सकता है पारिवारिक चिंता आपको परिशान करेगी धनु राशि में सोरे के इस्तुत आपको रशनात्मक कारिव की तरफ अ Gothic करें के सरकारी काले फूरे में समाजें कारियों में वा स divertуса लेंगे का बहागी आज आप में आलत से अधिक हो सकता है, वस्त्रों एवं वाहन के खरीदारी पर आज पैसा खर्च हो सकता है, दामपत्ति सुप में व्रिथी होगी, परिवार के जिम्मेदारी बढ़ सकती है, स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा, स्वास्ति के प्रती सचेत रहे, मित्र का सहयोग मिलेगा, प्रॉपर्टी में भी निवेश कर सकते हैं, कुम राशे, आज स्वास्त ढीला हो सकता है, खान पान का विशेष ख्याल रखे, मीज मसाले का खाना कम खाए, मन में ना करात्मक पिचारों के प्रभाव से बची माता-पिता का साथ मिल सकता है, अनियोजि खर्चों में व्रिधी हो सकती है, धैरे शीलता में भी कमी रहेगी, किसे मित्र का आगवन हो सकता है, लंबे समय से रुखा हुआ काम बनेगा, जीवन साथी के स्वास्त का फिशेष धान रखे मीन राशी, आपके राशी में गजकेस्री राजयोग आज आपको हरेकार में सपलता दिलाएगा, नौकरी व्यपारवालों के लिए दिल बहुत ही स्वभागे शाली रहेगा, लेकिन आज स्वभाव में मधूरता वक्त शाली रखेगी, क्रोद एबं आवेश की अधिकता रहेगे, पीता के स्वास्त का ध्यान रखे, जीवन साथी को स्वास्त विकार हो सकता है, खर्चों की अधिकता से परिवार में समस्याएं भी बढ़ सकती है, आजवार विवाद से भी बचे, परिवार का साथ मिलेगा, आए में भी पृत्धी होगी, आईए अब जानते है इन तारिकों में जन्में लोगों को 31 दिसंबर को मिलेगा, शुप समचा, धनलाब का भी होगा प्रबल्योग, जोते शास्त्र की तरह अंग जोतीश से भी जातक की भविश्य, स्वभाव और वैक्तित्व का पता लगता है, जस तरह हर नाम के अनुसार राशी होती है, उस कारण के तोर पर महीने के 2, 14 और 20 सारी को चन्में लोगों का मुलांग दो होगा, आईए अब जानेंगे कैसा होगा आपका दिल, अंक एक, रोजाना की कड़ी मेहनत से आपको रस्कृत महसूस कर रहे हैं, क्योंकि अससे आपको अपनी प्रतीभा की अनुरूप अउसर मिल नई प्रसिक्षन या क्लास का लाब उठाएंगे, आपका शुबंख है 19 और शुबरंग बैंगने, अंक दो, धन सम्बंदित चिंताएं जल्द ही हल हो सकती हैं, अपने अंदर अगभुत उर्चा को महसूस करेंगे, अधिकुछ साह में आकर कोई भी फैसला करने से पचे, आज कर दिल आप में कुछ अंदुरोनी और बाहरी परिवर्तन लेकर आएगा, आपका शुबंख है 21 और शुबरंग लाद, अंक तेर, अपने साहस पर भरोसा रखे, यह समय उस्यात्रा के लिए अच्छा नहीं है, जसकी आपने यूश्णा बनाई थी, जोखिम लेने से बचे, किन्तु अपने खुश्णुमा मूर का मसाले, सिक्षक या पिता की तरब से किसी व्यक्ति को आपकी आवश्यक्ता हो सकती है, आपका शुब अंखे 15 और शुबरंग को लादे, अंक चार, अपने लक्ष को लेकर गंभीर होने और कड़ी महनत करने के लिए समय अंक चाहते हैं, आप आज अपने रोजाना कारियों में से कुछ फूर्सत के पल खुद के लिए निकालेंगे, आपका शुब अंखे 10 और शुबरंग करें, अंक पांच, प्रकृती में समय बिताने से आप तनाओं और नुक्सान की भावनाओं से छुटकारा पा सकते हैं, अपने माता, पीता और बच्चों की जरूरतों को पूरा करें, याद रखें, परिवार सबसे पहले आता हैं और धन के मुद्दे एंतजार कर सकते हैं, आपका शुब अंखे 26 और शुबरंग निला, अंक छे, अपने विचारों और प्रेम को करीबी लोगों के साथ शेयर क अपने प्रेजनों से मल सकते हैं, आपका शुब अंखे 11 और शुबरंग भूरा, अंक साथ, आज आप ऐसे लोगों के साथ रहना पसंद करेंगे, जिनकी संगती आपको अच्छी लगती है, अपने मित्रों को अपने किसे सफलता के बारे में बताएं, और यह आपने कैसे ह हासिल करें, उसका तरीका भी साचा करें, आपका शुब अंखे 11 और शुबरंग के सरिया, अंक आठ, आज नए अनुबंद या प्रस्ताओं के लिए किसे मेटिंग में भाग ले सकते हैं, आप किसे खास के साथ एक छूटी सी याथ्रा परचाएंगे, जगह की सुन्दरता को देखें और बहुत सी तस्वीरे लें, आपका शुब अंखे 19 अशुबर नारंगी, अंक नौ, आप क्या करना चाहते हैं और क्या नहीं करना चाहते, इन बातों का पूरा खयाल रखें, अपनी महनत के कारण ही लोग आपको पहचानेंगे, आप काम की अभिस्विक्रिती के साथ साथ भूतिक सुपी पाना चाहते हैं, आपका शुब अंक है 29 अशुबर सबेद, आईए अब जानते हैं आज का पंचांग, हिंदु पंचांग के अनुसार 31 दिसंबर 2022 शरीवार पोश माह के शुकल पक्ष नौमीती थी है, जानेंगे सुर्य और चंद्रमा का समय, सुर्य दै होगा सुबर 7 बच के 12 मिनट पर, सुर्यास्त शाम 5 बच के 47 मिनट पर, चंद्रोदै होगा 31 दिसंबर 2 पहर 1 बच के 8 मिनट पर, चंद्रास्त एक जनवरी सुबर 2 बच के 5 मिनट पर, जानेंगे हम तीथी, शुकल पक्ष नौमी, 30 दिसंबर 6 बच के 34 मिनट से 31 दिसंबर 6 बच के 33 मिनट पर, शुकल पक्ष नौमी, 31 दिसंबर 6 बच के 33 मिनट से 1 जनवरी, शाम 7 बच के 11 मिनट पर, जानेंगे हम आगे नच्छत रियूती, 30 दिसंबर 6 बच के 24 मिनट से 31 दिसंबर 12 बच के 47 मिनट पर, शुकल पक्ष नौमी, कप्त सब्सकेर सब्सक होग जानें हम हैं । शुपकाल राहू सुबह 9 बचके 50 मिनट से सुबह 11 बचके 10 मिनट तर यमगर्ण दोपहर 1 बचके 40 मिनट से दोपहर 3 बचके 8 मिनट तर कोलसे, सुबह 7 बच्चके 11 मिनट से शुबह 8 बच्चके 31 मिनट तक, दुर मोहरत सुबह 8 बच्च के 36 मिनट से 8 बच्के 29 मिनट सक बज़्या सुबह 8 बच्च सिřिंट सय बच्च Adult के 18 मिनट तक, इसे के साथ हो कि जानेंगे ,ivedjiit Мohrat सुबह नौ बच के 20 मीनδώ ताग मुरद सुबह 5 बच के 35 wwwきます ये तो थी आज की राशी फल अंकराशी और पंचांड पिर मिलेंगे इंडियन न्यूस में आपके भाग के बदलते सितारों की दश्हा पूलेकर हमारे विशेश कारेक्राशी फल नमस्कार झाल